Suppliers also play very important role in just in time system. Suppliers का क्या है कि जस्ट इन टाइम के अंदर दे बिलीव कि जो सप्लायर्स हैं वो बहुत कम नंबर्स होना चाहिए सप्लायर्स का, ज़्यादा सप्लायर्स नहीं होने चाहिए। और इस बेसिस के ऊपर दे फील कि जो सप्लायर्स हैं वो अपनी फैसिलिटी जो है वो ये मैन्युफैक्चरिंग जो फोकल फर्म है उसकी फैसिलिटी के करीब लोकेट करे। रीज़न बीइंग, जैसे मैंने पहले बताया कि सप्लायर को भी जस्ट इन टाइम जो सिस्टम है उसके अंदर परफॉर्म करना होता है। दैट मीन्स कि स्मॉल लॉट साइज के अंदर उनको डिलीवर करना होता है टू द मेन फैक्ट्री। और उसके अंदर जो क्योंकि स्मॉल लॉट साइज होता है तो फिर दिन में पाँच छः दफ़ा वो उधर डिलीवर करेंगे। तो इस इसलिए सप्लायर्स एक तो नंबर उनके कम होने चाहिए, ज़्यादा नहीं होने चाहिए, और वो फिर फोकल फर्म की जो प्रोडक्शन फैसिलिटी है उसके करीब अप, अपनी फैसिलिटीज़ लोकेट करेंगे। और फिर क्योंकि ये सप्लायर जो हैं ये ट्राइड एंड टेस्टेड होते हैं, क्वालिटी इनकी ठीक होती है, इसीलिए उनको ये दिया जाता है, उनको सेलेक्ट किया जाता है। तो इसीलिए उनसे फिर रिपीट बिजनेस की जाती है, so that supplier feel happy, satisfied कि जी उनको बिजनेस मिल रही है और उन्होंने जो फैसिलिटी अपनी लोकेट इधर की है उसको इतनी बिजनेस मिल रही है कि वो जो इधर लोकेट करने की फैसिलिटी है वो बिल्कुल फीजिबल उनके लिए है। तो इसके लिए जब आप कम सप्लाई रखेंगे और उनको आपने ट्रीट करना है एज अ पार्टनर, तो वो अपनी क्वालिटी उनकी अच्छी होगी, कंपेटिटिव प्राइस प्रोवाइड करेंगे, बिकॉज उन्होंने इधर बिजनेस अपना कंटिन्यू करना है आपके साथ। यूजली कंपेटिटिव बिडिंग नहीं करवाते जस्ट इन टाइम के अंदर, क्योंकि एक बार सप्लायर सेलेक्ट कर लिया है तो वो फिर लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर साथ होता है, तो इसलिए वो फिर कंपेटिटिव बिडिंग की बात नहीं होती कि दो तीन सप्लायर्स को आपस में लड़ाने वाली बात नहीं होती। हाँ, ये कंपेटिटिव बिडिंग यूजली करते हैं जो कि नए प्रोडक्ट, नई कंपोनेंट की ज़रूरत हो तो उसके अंदर कर सकते हैं, लेकिन जो एक कंटिन्यू वो जो बिजनेस है उसके अंदर वो कंपेटिटिव बिडिंग वगैरह का कॉन्सेप्ट नहीं है जस्ट इन टाइम के अंदर।
अब जो सप्लायर्स को कंसर्न है वो ये है कि ये ना हो कि कल बायर जो है जिसको ये सप्लाई कर रहे हैं माल अपना, वो वर्टिकल इंटीग्रेशन के बेसिस पर इनके बिजनेस के अंदर घुस जाए और ख़ुद Production शुरू कर दे, तो उनकी फैसिलिटी फिर ज़ाया जाएगी उधर जो उसने लोकेट की हुई है। तो वो श्योरिटी उनको दी जाती है, सप्लायर्स को मिलती है कि ये काम ये बायर नहीं करेंगे। That is the trust जो कि सप्लायर और बायर के दरमियान होता है, और, और उसके बेसिस के ऊपर सप्लायर जो है वो सेटिस्फाइड फील करता है, कॉन्फिडेंस फील करता है, और वो अ, उसको ये इशू नज़र नहीं आता कि उसकी बिजनेस जो है वो वाइप आउट हो जाएगी बायर के वर्टिकल इंटीग्रेशन की वजह से। अ, ये जो जस्ट इन टाइम वो है सिस्टम, इसके अंदर जैसे मैंने बताया कि सप्लायर्स को भी जस्ट इन टाइम एनकरेज किया जाता है कि वो भी जस्ट इन टाइम जो सिस्टम है वो अपनी कंपनी के अंदर उसको इम्प्लीमेंट करें। ना सिर्फ ये कि सिर्फ ये जो फोकल फर्म है इसको सप्लाई करने के लिए ही सिर्फ ना वो करें जस्ट इन टाइम सिस्टम, बल्कि फर्दर जो कस्टमर्स के साथ डील कर रहे हैं उनके साथ भी ये जस्ट इन टाइम सिस्टम को इम्प्लीमेंट करें, सो that ये इससे फिर फ़ायदा होगा फोकल फर्म को। आ, ये चीज़ करने के लिए need lot of trust between the supplier and the buyer, और ये जो ट्रस्ट और क्लोज कोलैबोरेशन जो है उसके बेसिस के ऊपर अननेसेसरी एक्टिविटीज़ जो है वो रिमूव हो जाती है। फॉर एग्जांपल, सप्लायर ने माल सप्लाई किया, अब सप्लायर भी अपने उधर चेक कर रहा है फैसिलिटी में कि जी क्वालिटी तो ठीक है कि नहीं है, और ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जो बायर है वो भी चेक कर रहा होता है, तो ये रेपिटेशन हो रही होती है क्वालिटी चेक करने की। जबकि अगर ट्रस्ट दो पार्टीज़ के दरमियान है तो, और अगर सप्लायर कह रहा है कि मेरी क्वालिटी जो है वो बिल्कुल ठीक है, तो अगर वो ट्रस्ट है तो वो जो बायर है वो उसकी इंस्पेक्शन नहीं करेगा। तो इस तरह जो अननेसेसरी रेपिटेशन है एक्टिविटीज़ की वो एलिमिनेट हो जाती है। सप्लायर स्मॉल क्वांटिटी के अंदर सप्लाई करेगा आ, तो उससे इन प्लांट जो इन्वेंट्री है बायर की वो मिनिमाइज होगी। क्वालिटी का प्रोडक्ट सप्लाई करेगा जिसमें कोई डिफेक्ट नहीं है, तो अगेन इन्वेंट्री रिड्यूस होगी और एलिमिनेट होगी।
क्योंकि वो करीब लोकेट कर रहा है फैक्ट्री के और दिन में पाँच छः बार वो सप्लाई कर रहा है मटेरियल, तो उससे क्या होगा कि इन ट्रांजिट इन्वेंट्री भी ख़त्म हो जाएगी या कम अज़ कम बहुत ही मिनिमाइज हो जाएगी। और इसकी वजह से क्योंकि इन्वेंट्री नहीं रख रहे तो उसकी वजह से जो क्वालिटी है और रिलायबिलिटी है वो इम्प्रूव होनी पड़ेगी और उस जो सप्लायर और बायर के दरमियान जो ट्रस्ट के वो एक फ़ज़ा क्रिएट हुई हुई है और कोलैबोरेशन की जा रही है, तो उसकी वजह से क्वालिटी और रिलायबिलिटी बहुत इम्प्रूव कर जाएगी।